What is the difference between Yamaha and Suzuki in India? Yamaha and Suzuki दोनों ही जापानीज कंपनी है, पर इंडिया में इनका जो प्रोडक्ट लॉन्च होता है उनमें बहुत सारा डिफरेंसेस होता है। Yamaha और Suzuki दोनों का अगर आप इंटरनेशनल वेरिएंट देखेंगे और इंडियन वेरिएंट देखेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इनमें क्या अंतर है, क्या डिफरेंसेस है। Yamaha जो है ये Suzuki से बहुत पहले से ही इंडिया में अपना बिजनेस कर रहा है और Yamaha को लगता है कि ये इंडियन मार्केट को बहुत अच्छी तरीके से समझता है। कुछ हद तक तो सही है। Yamaha समझता है कि इंडियंस को कुछ पाने की योग्यता नहीं है, खरीदने की क्षमता नहीं है। हम ये बात क्यों कर रहे हैं? Yamaha का जो इंटरनेशनल लॉन्चेस होता है, इंटरनेशनल वेरिएंट होता है कुछ Products का, उनके साथ आप इंडियन वेरिएंट्स का, इंडियन लॉन्चेस का कंपैरिजन कीजिए। Yamaha MT-15 का एग्जाम्पल उठा लीजिए, Yamaha R15 V3 का एग्जाम्पल आप उठा लीजिए, तो आपके सामने ये सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, एकदम पानी की तरह साफ हो जाएगा। पर अगर दूसरी तरफ आप Suzuki को देखें, Suzuki मोटरसाइकिल्स को, ये इंटरनेशनल और इंडियन लॉन्च में कोई भी भेदभाव नहीं करता है। जो क्वालिटी, जो प्रोडक्ट, जो लाइनअप, जो सिस्टम, जो सब कुछ इंटरनेशनली ये लॉन्च करता है, इंटरनेशनली ये इंट्रोड्यूस करता है, वही सेम चीज़, सेम प्रोडक्ट इंडिया में भी ये लॉन्च करते हैं। रिसेंटली जो लॉन्चेस हुआ है इनका Suzuki का lineup, Suzuki Gixxer 250, Gixxer SF 250, Suzuki Gixxer 150, Suzuki Gixxer SF 150, इनका जो कलर वेरिएंट्स है, सारा कुछ each and everything, product quality, इनका स्पेसिफिकेशन, इनका लाइनअप का जो कुछ भी है, सारा कुछ जैसे कि इंटरनेशनली लॉन्च किया गया है, इंटरनेशनली इंट्रोड्यूस किया गया है, वही सेम चीज़ Suzuki ने इंडिया में लॉन्च किया है। वही सेम चीज़, same quality, same options, same specifications India में लॉन्च किया है Suzuki ने। यही तो होना चाहिए। एक कंपनी को अगर आप भरोसा करते हैं, एक कंपनी से अगर आप प्यार करते हैं, Yamaha जैसे एक बहुत ही जाना माना और सबका चहीता एक कंपनी अगर ऐसे भेदभाव करेगा तो मन में कहीं ना कहीं ये सवाल उठता है, क्या हमको Yamaha का प्रोडक्ट लेना चाहिए? क्यों ये भेदभाव? क्या इंडियन का बाइंग कैपेसिटी नहीं है? क्या हम क्वालिटी नहीं समझते हैं? इसके ऊपर भी एक सवाल उठाया जा सकता है। क्या हम सच में क्वालिटी नहीं समझते हैं? हम क्वालिटी समझते हैं, आप हमको क्वालिटी दीजिए ना, हम ज़रूर समझते हैं। क्या Suzuki का प्रोडक्ट नहीं बिकता है? Suzuki का प्रोडक्ट तो महंगा होता है, Yamaha से कहीं महंगा होता है, कई महीनों में महंगा होता है। Suzuki का सिंपलिस्टिक प्रोडक्ट होता है पर उसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा होता है। मार्केट में जो मिलने वाला कंपनीज है, जो ब्रांड्स है, कॉम्पिटिटर्स है, उनसे बहुत ज़्यादा होता है। फिर भी क्यों Suzuki बिकता है?
क्वालिटी। इंडियंस को क्वालिटी प्रोडक्ट परखना आता है, क्वालिटी प्रोडक्ट खरीदना आता है, हम खरीद सकते हैं, हम में वो क्षमता है। पर Yamaha MT-15 और R15 V3 के साथ जो कुछ किया ये ठीक नहीं किया। Yamaha MT-15 में इंटरनेशनल वेरिएंट में USD फोर्क्स था गोल्डन फिनिश में, पर इंडिया में जब उसका लॉन्च हुआ तब उसका वो USD फोर्क्स हटा के जनरल ऑर्डिनरी टेलीस्कोपिक फोर्क्स उसमें लगाया गया है। जो इंडिया में लॉन्च किया गया है उसमें सिर्फ सिंगल चैनल ABS लगा के ही पेश किया गया है। कलर के बारे में बात करें तो कलर ऑप्शन इंडिया में जब MT-15 लॉन्च हुआ सिर्फ दो ही कलर ऑप्शन मिल रहा था, एक ब्लू और एक ब्लैक। बाद में इंटरनेशनल कलर वेरिएंट जो है वो बहुत मांगने पर, बहुत मांग सामने आ जाने पर वो इंटरनेशनल कलर वेरिएंट यहाँ पे लॉन्च हुआ। पर स्पेसिफिकेशंस का क्या, इंडिया में आते आते Yamaha सब कुछ फेंक फूंक के एकदम एम्प्टी एक ऑर्डिनरी सा मोटरसाइकिल लाके पेश कर देता है। और हम भी बुद्धू है, हम उसी को लेके बहुत नाच नाचते हैं। क्यों? जब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आप इंडिया में इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे हो, हम आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदेंगे। आप हमको सम्मान दो, हम आपको सम्मान देंगे। Yamaha R15 V3 के बारे में आप देख लीजिए, इसके ऊपर कई सारे वीडियो आपको Youtube में मिल जाएगा। बांग्लादेश का एक Youtube चैनल है, आप सर्च करके देख सकते हैं। वहाँ पे इंडियन वेरिएंट और इंटरनेशनल वेरिएंट R15 V3 को आमने सामने रख के एकदम पॉइंट टू पॉइंट दिखाया गया है कि इंडियन जो R15 V3 version है ये कितना इंफीरियर है, टॉप टू बॉटम। लुक में भी फेरबदल किया गया है। इनका फोक्स USD नहीं है, ABS का जो क्वालिटी है ये इंटरनेशनल वेरिएंट से इंफीरियर है, इनका जो बिल्ड क्वालिटी है ये इंटरनेशनल वेरिएंट से इंफीरियर है। क्यों? इंटरनेशनल वेरिएंट में Yamaha आप जो कुछ इंट्रोड्यूस करते हो, जो कुछ ऑफर करते हो, क्या इंडिया को और इंडियंस को इतना इंफीरियर आप समझते हैं कि यहाँ पे आपको इंफीरियर प्रोडक्ट लाने का सूझता है? इंडिया को हल्के में मत लीजिए। Suzuki तो ऐसा नहीं करता है। इंडिया में Suzuki से आप कहीं ज़्यादा पुराना कंपनी हो, पर फिर भी इतना डिस्क्रिमिनेशन क्यों? क्या है आपका बिजनेस स्ट्रेटेजी? Suzuki अगर इंडिया में international variant, international quality, international standard का प्रोडक्ट ला सकता है तो Yamaha क्यों नहीं? Suzuki का प्रोडक्ट महंगा होता है पर फिर भी हम उसे खरीदते हैं बिकॉज ऑफ क्वालिटी. Yamaha का जो प्रोडक्ट लाइनअप है वो बहुत ही बेहतरीन है, पर उसका स्टैंडर्ड अगर इंटरनेशनल क्वालिटी का हो तो अगर 10, 20, 50 हज़ार रुपया ज़्यादा भी हो तो भी हम Yamaha का प्रोडक्ट खरीदेंगे, ज़रूर खरीदेंगे। पर ये डिस्क्रिमिनेशन, इंडियंस को नीचा दिखाना, ये बंद कीजिए Yamaha। बहुत दिन से ये जो बातें हैं मेरे दिल में खटक रहा था। जब MT-15 आया था आपका, तभी मेरे दिल में ये लगा था, क्यों हम नहीं खरीद सकते, हम ज़्यादा पैसा नहीं खर्च कर सकते MT-15 के ऊपर। आप जितना पैसा लेते हैं उसके साथ बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार रुपया जोड़ दीजिए ना, अगर आपके प्रोडक्ट में दम हो तो हम ज़रूर खरीदेंगे, तो वो ज़रूर बिकेगा। Suzuki का प्रोडक्ट नहीं बिकता है क्या? और कुछ कंपनीज भी है जापानीज़ कंपनी, जैसे कि होंडा, वो तो अपना अच्छा प्रोडक्ट कुछ इंडिया में लाता ही नहीं है, कुछ कचरा प्रोडक्ट इंडिया में बेचता है। सी डी डॉन, शाइन, ये सब बेचता है यहाँ पे। और एक ही स्कूटर का लाइट चेंज कर करके नया नया two G, three G, four G, five G, six G करके सबको बुद्धू बना रहा है। Yamaha और होंडा, एक दिन ऐसा ना हो कि इंडियन पब्लिक आपको बॉयकॉट कर दे, इंडिया आपको बॉयकॉट कर दे, ऐसा दिन शायद आपको देखने को मिले। तो सतर्क हो जाइए, Suzuki से कुछ सीखिए। Suzuki कभी भी भेदभाव नहीं करता है। इंटरनेशनल क्वालिटी का प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट वो पूरी दुनिया में बेचता है, वही सेम प्रोडक्ट वो इंडिया में भी बेचता है। Suzuki इंडियन बायर्स को कभी भी नीची नज़रों से नहीं देखता है, किसी को भी नहीं देखना चाहिए। आप यहाँ से पैसा बना रहे हैं, जो देश आपको खिला रहा है, पिला रहा है, जिनके पैसे से आप इतने फल फूल रहे हैं, उनको सम्मान कीजिए, उनसे प्यार कीजिए, उनको नीची नज़र में मत देखिए। और बायर्स को मेरा खास ये रिक्वेस्ट रहेगा, जो मेरा वीडियो देखते हैं, जो ये वीडियो अभी देख रहे हैं, उनसे खास रिक्वेस्ट है मेरा, आप देखिए कौन सी कंपनी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट यहाँ पे ला रहा है, कौन सी कंपनी हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, जो इंटरनेशनल क्वालिटी का प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं दे रहा है, यहाँ पे आते आते जिनका क्वालिटी खराब हो जाता है, उन कंपनीज को आप बॉयकॉट कीजिए। हम इंडियंस हैं, हम सेल्फ सफिशिएंट है, हम खुद से सब कुछ बना सकते हैं, हम एक सशक्त देश है। अगर किसी कंपनी को यहाँ पे बिजनेस करना है तो पूरी दुनिया को वो जिस नज़र से देखते हैं, इंडिया को भी उसी नज़र से देखना चाहिए, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ा इकोनॉमी है। जो कंपनी यहाँ पे बिजनेस करता है, बाहर का कंपनी, इंडिया से बहुत अच्छा खासा वो कमा के ले जाता है। इसलिए इंडिया को खास सम्मान की नज़र से देखना चाहिए। अगर नहीं देख सकता है तो इंडिया सक्षम है अपना प्रोडक्ट बनाने के लिए। इंडिया में बहुत सारे मोटरसाइकिल कंपनीज है जो बेहतरीन Products बनाते हैं। हमारा टीवीएस है, हमारा बजाज है, हमारा रॉयल एनफील्ड है। हो सकता है हमारे प्रोडक्ट में कुछ खामियां हो, वो धीरे-धीरे हम ठीक कर लेंगे, पर हम में वो क्षमता है, हम Yamaha को, होंडा को छोड़ के भी आगे बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अगली बार जब आप प्रोडक्ट खरीदें तो ये बात भी ध्यान रखिए कि पहले आप इंडियन हैं, पहले आप अपने देश का नागरिक है। आपको ये बात ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि कौन सा कंपनी आपको और आपके देश को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, आपको सम्मान नहीं दिखाता है, आपको सम्मान नहीं देता है। क्यों ऐसा होगा? इंटरनेशनली आप एक प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे, इंडिया में जब तक आप वो लॉन्च करेंगे तब उसका सब कुछ खोल खाल के फेंक फूक के एक घटिया सा प्रोडक्ट यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे और हम उसे नाच नाच के खरीदेंगे। क्यों आप ऐसे सोचते हैं? Yamaha को ऐसे नहीं सोचना चाहिए। अभी तक Suzuki का जो लाइनअप है वो इंटरनेशनली और इंडियन दोनों स्टैंडर्ड सेम है। सेम प्रोडक्ट वो इंटरनेशनली भी बेचते हैं और इंडिया में भी बेचते हैं। तो Suzuki को हमेशा इंडिया में welcome. Suzuki से हम प्यार करते हैं और करते रहेंगे जब तक वो इंडिया को ऐसे ही सम्मान करता रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।